Very very good morning students of class 6. Class 6, today I am going to give you revision paper Punravritti from chapter number 1 to 4. First to four जो पाठ है बच्चों आपका संस्कृत में, उसका जो पुनरावृत्ति है जिसमें सारे चैप्टर से सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, वो आज आपको हम कराते हैं इस वीडियो में। तो ध्यान से देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। बच्चों आपका जो ये फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें उचित पद से रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। ये आपको इसमें जो बॉक्स में शब्द दिए गए हैं, इन शब्दों का हमें उचित प्रयोग करना है। देखिए, हम आपको पहले बता दें कि इसमें जो ये सह है, इसका मीनिंग वह होता है, और इसमें जो सा है इसका भी मीनिंग वह होता है। ठीक है बच्चों, इन दोनों का मीनिंग वह है। अब आप कहेंगे कि दोनों का मीनिंग वह है तो अलग-अलग शब्द क्यों हैं? हम बताते हैं। सह पुल्लिंग में यूज़ होता है, मेल में, और सा जो है ये आपका स्त्रीलिंग में प्रयोग किया जाता है। मीनिंग दोनों का वह होता है। जैसे इंग्लिश में आप ही और शी का प्रयोग करते हैं तो सह माने ही, सा माने शी। ठीक है, अब आपका आता है ते और ताह। इन दोनों की भी मीनिंग बच्चों हम आपको बताएं, वे होता है दोनों की, वे सब। ते जो है वो पुल्लिंग है और ताह जो है वो स्त्रीलिंग है, तो इनकी भी मीनिंग वे होता है, जिसको हम किस में प्रयोग करते हैं? ते को पुल्लिंग में प्रयोग करते हैं, ताह को स्त्रीलिंग में प्रयोग करते हैं। अब हमें नीचे जो ये वाक्य दिए गए हैं, रिक्त स्थान दिए गए हैं, इसमें हमें इसकी सहायता से पूरा करना है। तो फर्स्ट पार्ट देखिए आप, फर्स्ट पार्ट में का पार्ट में आप देखेंगे डैश बालका, तो डैश की जगह पे बच्चों सह आएगा, क्यों? बालका पुल्लिंग है। फिर डैश बालिका, तो यहाँ पे डैश में आएगा सा। फिर अध्यापिका है तो यहाँ पे ते आएगा, और अध्यापिका में बच्चों ताह आएगा, क्या आएगा? ताह। फिर है जनका, जनका में सह आएगा, क्यों? क्योंकि जनका भी पुल्लिंग है। अध्यापिका ताह था इसलिए क्योंकि अध्यापिका स्त्रीलिंग है। अब हम लोग सेकंड क्वेश्चन पे आ जाते हैं। ये आपका सेकंड क्वेश्चन है। इसमें हमें कोष्ठक में जो धातु दिए गए हैं इनकी सहायता से इनको पूरा करना है। आप उदाहरण में देखिए, सह पठति, पठ धातु दिया है कोष्ठक में, तो उसका सह के साथ एक वचन बनाना था तो इसलिए पठत बन गया प्रथम पुरुष का। ठीक है, अब आपका आता है ताह। ताह स्त्रीलिंग का बहुवचन है, तो हमें लिख धातु का हम लोग यहाँ पर क्या प्रयोग करेंगे? लिखंती। क्या शब्द फिल किया? लिखंती। इसी प्रकार त्वम के साथ मध्यम पुरुष आएगा तो गम धातु का हमने लगाया गच्छसी। ठीक है बच्चों। फिर अहम के साथ उत्तम पुरुष आएगा तो क्रीडामी, ये पहचान होती है ना, उत्तम पुरुष में माँ आता है लास्ट में और मध्यम पुरुष में स आता है एक वचन में। ठीक है। अब यूयम खादथ, खादथ बहुवचन है, इसलिए अगर ये द्विवचन होता तो इसमें विसर्ग आता है, ये बहुवचन है, यूयम के साथ बहुवचन आएगा। अब वयम नमामः, ये आपका उत्तम पुरुष आ गया। ठीक है, इस प्रकार आपके ये दोनों क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। हम लोग नेक्स्ट पेज पर चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट पेज पर आप देख सकेंगे ये आपका बॉक्स में बहुत सारे शब्द दिए हुए हैं। इस बॉक्स से हमें शब्द को सिलेक्ट करना है और उसके नीचे बच्चों आप देखिए ये तीन स्तंभ दिए गए हैं। एक में प्रथम पुरुष लिखा है, एक में उत्तम पुरुष लिखा है और एक में मध्यम पुरुष लिखा है। तो प्रथम पुरुष की पहचान है, जितने भी ती वाले लास्ट में ती जिनमें आया है वो सारे आपके प्रथम पुरुष में आ जाएंगे। देखिए आप, लिखति, गच्छति, पठति, पश्यति, करोति। ठीक है, जितने सी वाले हैं मध्यम पुरुष में आ जाएंगे, पठसी, पश्यसि, करोषि, लिखसि, गच्छसि। और जितने मी वाले हैं वो आपके उत्तम पुरुष में आ जाएंगे, गच्छामि, लिखामि, पठामि, पश्यामि और करोमि। ये हो गया आपका। अब आप क्वेश्चन लास्ट पे आते हैं जिसमें आपको मैच करना है। तो सह बच्चों पुल्लिंग है, सह के साथ हमें लिखत को मैच किया। ठीक है, फिर त्वम के साथ पठसी, अहम के साथ गच्छामि, यूयम के साथ चलत और वयम के साथ पिबामः और ते के साथ हसंती। ये आपका कंप्लीट हो गया है। तो बच्चों ये आपका टेस्ट पेपर कंप्लीट हो गया। ये आप अच्छे से अपने यूटी की तैयारी के लिए प्रिपेयर कर लेंगे। इसमें बच्चों चारों लेसन से फर्स्ट टू फोर्थ चारों लेसन के सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं। तो आप अपने यूटी की तैयारी बहुत अच्छी तरह से करेंगे, स्पेलिंग्स भी बहुत ध्यान से तैयार करेंगे। All the best, take care, thank you, thank you so much.